इस दुनिया में बहुत प्रकार के लोग हैं और उनमें भी प्रकार प्रकार की चीजें हैं। लाइक like, अगर हम बात करते हैं हाइट की, तो हाइट एक इंसान का शॉर्ट हो सकता है, जैसे कि ये इंसान छोटा है, ऑन the same time ये इंसान लंबा है। अगर मैं बात करूं बाल के बारे में, तो किसी के बाल स्ट्रेट हो सकते हैं, किसी के बाल कर्ली हो सकते हैं, और भी बहुत सारी चीजें होती हैं। अगर मैं बात करूं फेयरनेस की, तो किसी का फेयर कॉम्प्लेशन हो सकता है, ऑन the same time किसी का डार्क कॉम्प्लेशन हो सकता है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे स्किन टोन बोलना था, हम अगर ट्रीज की भी बात करें तो कुछ टॉल प्लांट होते हैं, कुछ श्रब्स होते हैं, कुछ ऑन the same time छोटे पेड़ होते हैं, राइट। कोई टॉल हो सकता है, कोई मीडियम हो सकता है, अलग अलग प्रकार के पेड़ हैं। इसी तरीके से अगर हम बर्ड्स की बात करें तो बर्ड्स के भी वीक पे अगर मैं बात करूं तो इसका वीक अलग है, बॉडी का स्ट्रक्चर अलग है, कलर अलग है, बीक का कलर अलग है, बीक का स्ट्रक्चर अलग है, राइट। तो यहां पे भी वैरायटी है। इसी तरीके से अगर हम दुनियादारी में और भी बहुत सारी चीजों के बारे में बात करेंगे तो हमें वैरायटी दिखेगा, राइट। हेयर टाइप से लेकर के, स्किन टोन से लेकर के, हाइट, पेड़ का हाइट या फिर इंसान की हाइट या फिर बिक्स के बारे में बात करें, anything, there are always possibility. जैसे अगर मैं बात करूं हेयर का टाइप, ये एक कैरेक्टर था, स्किन टोन ये कैरेक्टर था, हाइट ये कैरेक्टर था, ठीक है, बीक कलर ये कैरेक्टर था, लेकिन इसके अंदर पॉसिबिलिटी थी, स्ट्रेट हेयर हो सकता है, कर्ली हेयर हो सकता है, फेयर हो सकता है, डार्क हो सकता है, शॉर्ट हो सकता है, टॉल हो सकता है। तो ये जो पॉसिबिलिटी होती है इसको हम ट्रेट्स कहते हैं। Any detectable feature is called as a character, और उस कैरेक्टर के जो पॉसिबिलिटी है उनको ट्रेट्स कहा जाता है। Let's move further. इन सारी चीजों के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं class 9 science के इस चैप्टर में, जिसका नाम है heredity and variation. यह है चैप्टर नंबर सिक्सटीन और आ... <coughs> और आज हम इसका देखेंगे लेक्चर नंबर वन। और इस लेक्चर में हम बात करेंगे वो सारी चीजों के बारे में जो भी page number one seventy nine to one eighty one पे है। My name is Shubham Jha, an educator by choice और certified memory coach and a creative learner. And हाँ, तुम सबका प्यारा भाई, तुम्हारे प्यारे भाई ने ये सारे चैप्टर पढ़ा दिए, इन सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ टेलीग्राम पे आपको इन सारे चैप्टर के नोट्स भी मिल जाएंगे, तो टेलीग्राम डाउनलोड करके इस चैनल को ज्वाइन कर लेना, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। heredity, heredity मतलब क्या होता है समझते हैं। अभी जो भी चीजें हमने देखा, ट्रेट्स मतलब पॉसिबिलिटी, इन ट्रेट्स को कंट्रोल करता है जीन। तुम्हारे मन में एक सवाल आ सकता है कि भैया जीन क्या होता है, बताऊंगा मैं आपको। These traits are not only decided by one gene but a pair of gene. ये जो ट्रेट्स होते हैं इनको एक जीन डिसाइड नहीं करता, but pair of gene decide करता है, और ये पेयर ऑफ जीन को हम अलील्स ऑफ ईच अदर कहते हैं। याद रखना, ट्रेट तुम्हें पता है, कैरेक्टर तुम्हें पता है, जीन क्या होता है ये मैं तुम्हें बताऊंगा, और वही जीन जब पेयर में होता है तो उसको अलील्स कहते हैं। अच्छे से पूरे चैप्टर में यही सब चीजें सीखना है। अब देखो, ये दो लोग हैं, एक मेल है और एक फीमेल है, और इनका एक बच्चा हुआ है, राइट right? ये थोड़ा थोड़ा सा अपने मम्मी पापा की तरह दिखेगा, लेकिन काफी ज्यादा अलग भी दिखेगा। The young one do not look identical to their parents, एक हूबहू अपने पेरेंट्स की तरह नहीं दिख रहा है। As they are as they undergo sexual reproduction, क्योंकि ये जो बच्चा हुआ है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू हुआ है। सिमिलरली अभी अगर मैं इस प्याज की बात करूं, ओनियन की बात करूं, तो ये ओनियन के जो बच्चे हैं एग्जैक्टली ओनियन जैसा दिख रहा है। यहाँ पे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ है इसलिए वो आइडेंटिकल दिख रहा है, और ज्यादा सही से बताऊं तो यहाँ पे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन हुआ है। मूविंग फर्दर बच्चों, यहाँ पे ये अलग क्यों दिख रहा है? क्योंकि एक पेयर ऑफ जीन मम्मी से आया, दूसरा पेयर ऑफ जीन पापा से आया, और तब जाकर के ये बेबी डेवलप हुआ। मतलब यहाँ पे वैरायटी है, मदर से कुछ अलग आ रहा है, फादर से कुछ अलग आ रहा है। That's the reason कि यहाँ पे ये थोड़ा अलग है। अब इसी चीज को हम heredity कहते हैं कि पुराने जैसा नया और उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस होना। देखो ट्रांसफर ऑफ कैरेक्टरिस्टिक, जो कैरेक्टरिस्टिक इसके पास आया है, कैरेक्टरिस्टिक जीन के द्वारा आता है, from one generation parents to the another generation offspring, मतलब ये बच्चा is called as heredity. इसी को हम heredity कहते हैं कि जब कैरेक्टर पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग मतलब पेरेंट्स टू चिल्ड्रन में ट्रांसफर होता है। यहां तक क्लियर है? The branch of biology which deals with the study of transfer of traits, branch of biology जो स्टडी ऑफ ट्रेट से डील करता है, पर्टिकुलरली अगर हम जीन्स की स्टडी बोले तो उसको बोला जाता है जेनेटिक्स। ये बात भी याद रखना। कुछ क्वेश्चंस है तुम्हारे लिए। Our dash decide our traits, हमारा क्या हमारे ट्रेट्स को डिसाइड करता है? माइटोकॉन्ड्रिया, जीन, गोल्गी बॉडी या plastid. Second question, the pair of genes are called as chromosome, nuclear, alleles, isomers. आपको एक कमेंट में बताना है। और तीसरा क्वेश्चन है, transfer of characteristic from one generation to other is called as dash. ये भी तुम्हें कमेंट्स में बताना है। एक छोटी सी बात बताता हूं तुम लोगों को, टेंथ स्टैंडर्ड के लिए लाइव टेंथ स्टैंडर्ड के लिए लाइव लेक्चर्स मैं ले रहा हूं हमारे चैनल इजी लर्निंग पे। उसको नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको Subscribe कर लेना। डेली दस बजे से लेकर के दस चालीस तक लेक्चर हो रहा है, रात को आप आ सकते हो। एक और छोटी सी बात बच्चों, अनअकैडमी आपके लिए ले, ले रहा है प्रोडिजी, एक स्कॉलरशिप टेस्ट जिसका जो टोटल पुल है वो टेन करोड़ रुपीस का है, और यहाँ पे आप ट्वेंटी लाख तक का कॉलेज ग्रांट जीत सकते हो। ये ट्वेंटी थर्ड जनवरी से शुरू हुआ था टेन एम ऑनवर्ड्स। यहाँ पे क्लास सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ के बच्चे दे सकते हैं टेस्ट को, साथ ही साथ क्लास इलेवन ट्वेल्व के वो बच्चे भी दे सकते हैं जो कि नीट या फिर जेई के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, इंजीनियरिंग या मेडिकल के एंट्रेंस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो अगर आपका कोई भाई बहन कोई भी बड़ा छोटा होगा तो आप उसको बता सकते हो। एक्साइटिंग स्कॉलरशिप और रिवॉर्ड्स है, और <laughs> ये एक ऑल इंडिया लेवल टेस्ट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा जिसमें आप इनरोल कर सकते हो एस जे सुपर ये कोड यूज करके। और मेरी तबीयत थोड़ी खराब है तो प्लीज माइंड मत करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे जो एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स है हर टेस्ट के बाद वो इंक्लूड करता है मैकबुक एयर अगर आप रैंक वन पे आ जाते हो, रैंक टू एंड थ्री पे एप्पल के iPhone, rank four and five पे Apple iPads, rank six to forty पे Amazon Echo Dot, rank forty one to hundred पे अमेजॉन के वाउचर्स। स्कॉलरशिप स्लैब्स की अगर हम बात करें तो वो कुछ इस प्रकार है कि रैंक वन टू टेन को हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगा, rank eleven to twenty five को seventy five percent, rank twenty six to hundred को fifty percent, rank one hundred and one to two hundred को ट्वेंटी फाइव परसेंट और rank two hundred and one to five hundred को फिफ्टीन परसेंट का स्कॉलरशिप है।
इसके अलावा बच्चों आप मेरे रेगुलर लाइव क्लासेस में भी आ सकते हो, जिसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। बट यहाँ पे प्रोडिजी के बारे में जब मैं बता रहा हूँ तो ये बता देना चाहता हूं मैं आप लोगों को कि टेस्ट वन ऑलरेडी हो चुका है, टेस्ट टू भी ऑलरेडी हो चुका है, टेस्ट थ्री छह फेब को होने वाला तो फट से इनरोल कर लो, और टेस्ट फोर होने वाला है थर्टीन फेब को, उसमें भी इनरोल कर लेना। सारे टाइमिंग्स यहाँ पे मेंशन है, तुम्हारे जितने भी टेस्ट होंगे क्लास नाइन टेन के बच्चों के वो बारह बजे होने वाले हैं। Is it clear to one and all? Please enroll कर लेना। एनरोल करने के लिए कोड यूज करना S J super ten. This is my Unacademy profile. और बच्चों मैं काफी सारे फ्री लाइव क्लासेस भी लेते रहता हूँ अनअकैडमी पे, जिसमें भी आप एनरोल कर सकते हो। उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। आपको जो कोड यूज करना है वो है S J super ten. All the best, let's meet in the class. And हाँ, प्रोडिजी में अगर जीतोगे तो नीचे कमेंट्स में जरूर बताना, मेरे तरफ से तुम्हें मिलेगा एक हर्ट। Let's move further. कुछ बेसिक्स की बात करते हैं। अभी तो हमने heredity समझा, जेनेटिक्स समझा, अब कुछ बेसिक्स की बात करते हैं। हम सब जानते हैं इस दुनिया में बहुत सारे पेड़ पौधे, जानवर, बहुत सारी चीजें हैं। अगर मैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करूं, ठीक है, several kind of plants and animals हमारे अराउंड है, और अगर मैं लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करूं तो जो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है वो है सेल। एग्री करते हो? ये तुमने बहुत ही ज्यादा लोअर स्टैंडर्ड्स में पढ़ा होगा कि basic unit of life is cell. अब ये जो सेल होता है इसके अंदर एक सेंट्रल कंट्रोलिंग यूनिट होता है जिसको बोला जाता है न्यूक्लियस। ठीक है, ये जो वॉयलेट कलर का दिखाया दिखाया जा रहा है, पर्पल कलर जो भी बोलो तुम, वो है न्यूक्लियस। ये कैरी करता है हेरिडेटरी कैरेक्टरिस्टिक। जी हाँ, न्यूक्लियस के अंदर ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये हेरिडेटरी कैरेक्टरिस्टिक को कैरी करता है। अब ये न्यूक्लियस के अंदर होता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जिसको बोला जाता है क्रोमोसोम्स, मतलब कलर और बॉडी। तो कलर्ड बॉडी होता है जिसको हम क्रोमोसोम्स बोलते हैं, और ये क्रोमोसोम के ऊपर कॉइल्ड फॉर्म में ऐसा रस्सी की तरह लपेटा होता है हमारा डी एन ए, और डी एन ए के एक सेगमेंट को बोला जाता है जीन। तो जीन क्या है तुम्हें समझ आया? कोई बात नहीं, नहीं समझ में आया तो अभी बताता हूं। हमारे पास सेल था, बेसिक फंडामेंटल यूनिट। इसको फंडामेंटल इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर न्यूक्लियस होता है जो हेरिडिटरी कैरेक्टर्स को कंटेन करता है अपने अंदर, ट्रांसफर करने में हेल्प करता है। तो यहां पे है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर होता है तुम्हारे क्रोमोसोम, यहां पे दिख रहा है एक्स की तरह, यह है तुम्हारा क्रोमोसोम। क्रोमोसोम के ऊपर लपेटा हुआ है कॉइल्ड फॉर्म में एक चीज जिसको बोला जाता है तुम्हारा डी एन ए। और इस डी एन ए की, ये जो मान लो हमारा डी एन ए है, इस डी एन ए का एक स्पेसिफिक टुकड़ा लेता हूं मैं, तो जितना मैंने मार्क किया है, ठीक है, एक रेक्टेंगल से, अगर मैं उतना सा टुकड़ा देखता हूं तो माइट भी वो मेरे बाल के कलर को कंट्रोल कर रहा होगा, दूसरा टुकड़ा माइट भी मेरे स्किन के कलर को, टोन को कंट्रोल कर रहा होगा। तो अगर मैं एक छोटा छोटा सा इतना सा ही टुकड़ा लेता हूं या फिर इतना सा ही टुकड़ा लेता हूं या एंड सो ऑन, अगर मैं इसके छोटे छोटे से सेगमेंट्स लेता हूं तो सेगमेंट ऑफ डी एन ए को मैं जीन बुलाता हूं। Is it clear कि जीन क्या होता है? डी एन ए का एक छोटा सा सेगमेंट, डी एन ए का एक छोटा सा टुकड़ा। आगे बढ़ते हैं बच्चों, तो हमारा सेल था, सेल के अंदर ग्रीन कलर का न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर डी एन ए मतलब क्रोमोसोम, क्रोमोसोम के ऊपर डी एन ए लपेटा हुआ है, और डी एन ए के अंदर इस प्रकार की कुछ कोडिंग होती है जो हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। जी हाँ, डी एन ए का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है अगर एक्चुअली देखने जाए तो। तो देखिए, the coded form of hereditary characteristic, जो coded form of hereditary characteristic है वो लोकेटेड होता है तुम्हारे डी एन ए के ऊपर।
Is it clear? अब आगे बढ़ते हैं और स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम को समझने की कोशिश करते हैं। अगर तुम वीडियो यहां तक देख रहे हो तो मैंने अपने Personal Mentorship Program के बारे में भी इस वीडियो में एंड में शेयर किया, उसको जरूर देखना। स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम, क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर की बात करूं तो अगर जब तुम एक क्रोमोसोम को देखते हो तो मैंने एक क्रोमोसोम लिया और इस क्रोमोसोम को अगर मैं बहुत ध्यान से देखता हूं तो सबसे पहले मेरा नजर जाता है वो नीचे की खांचे की तरफ, जिसको आ, हम कहेंगे the there is a constricted region on the chromosome. यहां पे ये है ना, ये वाला, ये कॉन्स्ट्रिक्टेड रीजन है और इस कॉन्स्ट्रिक्टेड रीजन को हम बोलते हैं प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन कॉन्स्ट्रिक्शन या फिर सेंट्रोमियर। अब ध्यान से देखो, ये जो सेंट्रोमियर है ये डी एन ए को दो पार्ट्स में बांट देता है। This centromere divides the cent, uh, chromosome into two parts. जरूरी नहीं कि दोनों पार्ट इक्वल होगा, ध्यान से समझना। अब ऊपर की तरफ each part is called as arm, यहां पे जो भी है इसको एक आर्म बुलाते हैं, और ऊपर की तरफ जो शॉर्ट आर्म है, ये जो शॉर्ट आर्म है मतलब छोटा आर्म है, उसको हम पी आर्म बुलाते हैं, और नीचे की तरफ जो लॉन्ग आर्म है उसको हम क्यू आर्म बुलाते हैं। ये डायग्राम तुमसे पूछा जा सकता है। और बीच में क्या है, प्राइमरी कंस्ट्रक्शन या फिर सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर डिवाइड कर रहा है दो पार्ट में, long arm and short arm. Long arm is called as Q arm and short arm is called as P arm. Moving further प्यारे बच्चों, सेंट्रोमियर जो होता है वो किसी स्पेसिफिक पोजीशन में होता है हर एक क्रोमोसोम में। The centromere has a specific position in each chromosome. हर एक क्रोमोसोम में ये सेंट्रोमियर एक पोजीशन पे होता है और इसका पोजीशन के हिसाब से there are four types of chromosome. जी हाँ, this four types are metacentric, submetacentric, acrocentric and telocentric. हर एक के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन ये हमें पता कब चलता है? ये हमें पता चलता है at the time of cell division. अब तुम बोलोगे भैया ये सेल डिवीजन क्या होता है, तो सेल डिवीजन के बारे में हम पढ़ेंगे हमारे टेंथ स्टैंडर्ड में, ठीक है। बट सेल डिवीजन का सिंपल सा मतलब तुम ये जान लो कि एक सेल से तुम्हारे दो सेल बन रहे हैं या चार सेल बन रहे हैं, सेल डिवाइड हो रहा है। Is it clear? अब देखो, अगर हम इस टाइम में अगर एक सेल को लेते हैं जो डिवाइड हो रहा है, जिसमें हमें क्लियरली सेल डिवीजन दिख रहा है और हमें ये टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम भी दिख रहे हैं, और उसको अगर मैं माइक्रोस्कोप के अंदर देखता हूं तो मुझे बहुत सारे क्रोमोसोम दिखेंगे, और अगर मैं उसका एक चार्ट बनाता हूं तो उसको बोला जाता है karyotype. Chromosome are then arranged in systematic chart. एक सिस्टमेटिक चार्ट में अगर मैं उसको डालता हूं तो कैरियोटाइप बोलेंगे। अलग अलग ऑर्गेनिज्म के लिए अलग अलग होगा, हम कंसिडर करके चलते हैं ह्यूमन वाला। Let's move further. Types of chromosome can be usually can be easily identified during, किस समय में, आपको नीचे कमेंट में करके कमेंट में आंसर बताना है। फोर्थ का आंसर क्या है। फिफ्थ का क्वेश्चन देखो क्या है, there are dash types of chromosome, ये भी आपको नीचे कमेंट में आंसर बताना है। सिक्स्थ है, the constricted region of each chromosome is called as dash, आपको नीचे कमेंट में आंसर बताना है। और यहां तक ये सारे क्वेश्चन खत्म होते हैं और हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ क्रोमोसोम के बारे में, जो कि आज का हमारा आखिरी टॉपिक है। हमारा एक चैनल है एस जे टॉक, जिसको भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, प्लीज उसको सब्सक्राइब कर लेना। उस पर मैंने अपने लाइफ के स्टोरी के बारे में बताया है, तो उस पूरे प्लेलिस्ट को जरूर देखना, काफी कुछ सीखने को मिलेगा तुम्हें। Let's talk about types of chromosome. पहला होता है मेटासेंट्रिक, जिसके बारे में हम बात करेंगे, सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक एंड टेलोसेंट्रिक, चारों के बारे में आराम आराम से बात करेंगे। Let's talk about metacentric.
मेटासेंट्रिक मतलब क्या होता है? मेटा मतलब बीच में, ठीक है। तो the centromere is exactly at the mid point of the of this chromosome. तो ये जो क्रोमोसोम है उसके एग्जैक्टली मिड पॉइंट में तुम्हारा सेंट्रोमियर है और ये उसको we shape देता है। The chromosome looks like English letter V. ये जो क्रोमोसोम है वो इंग्लिश लेटर we की तरह दिखेगा और यहाँ पे the arms of this chromosome are equal in length. Centromere एक ऐसे जगह पे गया है कि क्रोमोसोम के जो दोनों आर्म बनेगा पी एंड क्यू वो बराबर लेंथ का बन जाएगा। Is it simple? Is it clear? अगर हम बात करें ह्यूमन कैरियोटाइप में तो वन, थ्री, सिक्सटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी, अगर ये ह्यूमन कैरियोटाइप की हम बात करते हैं तो one six one three sixteen nineteen और ट्वेंटी मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम होता है। तो बोलोगे भैया ह्यूमंस के अंदर तो twenty three pairs of chromosome होता है, ये ट्वेंटी थ्री वाला किधर गया? दूसरा कलर ले लेता हूं, ठीक है। ट्वेंटी थ्री वाला किधर गया, बाद में बात करता है इस चीज के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पे अगले पॉइंट पे चलते हैं। अब अगला जो तुम्हारा वो है सब मेटासेंट्रिक। सब मेटासेंट्रिक मतलब सेंटर से थोड़ा नीचे। देखिए ध्यान से, the centromere is somewhere near the mid point, कहीं पे मिड पॉइंट के पास है इन the chromosome, मतलब एग्जैक्टली बीच में नहीं है, बीच के कहीं तो पास में है। ये इसको एक शेप देता है L shape. The chromosome looks like the English letter L, L की तरह दिखता है। बच्चों अगर हम बात करें one arm is slightly shorter than the other, एक आर्म जो है वो दूसरे से थोड़ा छोटा है। अगर हम बात करें ह्यूमन कैरियोटाइप की तो in human karyotype two four five six seven eight nine ten eleven twelve seventeen eighteen and X जो कि एक सेक्स क्रोमोसोम होता है, they are all sub metacentric. ये तुमसे कोई नहीं पूछने वाला है, जस्ट जानकारी के लिए बता दिया। Acrocentric, the centromere is near one end, एक एंड के पास जा रहा है सेंट्रोमियर, पूरे एंड पे नहीं है लेकिन एक एंड के पास है एक्रोसेंट्रिक में। एक्रोसेंट्रिक में थोड़ा जे की तरह शेप दिखता है, the chromosome looks like the English letter J. और अगर मैं बात करूं तो arm is much smaller than the other, एक आर्म जो है वो दूसरे से बहुत ज्यादा छोटा है। अगर ह्यूमन कैरियोटाइप की बात करें तो thirteen, fourteen, fifteen, twenty one and twenty two and Y is acrocentric. Let's move further. Telocentric, last वाला क्या है हमारा? Telocentric. The centromere is right at the end, जो हमारा सेंट्रोमियर एग्जैक्टली ऊपर आ जाता है और ये आई लेटर की तरह दिखता है इंग्लिश में। और यहां पे अगर हम बात करें the chromosome consist of only one arm, इसमें खाली एक ही आर्म है, दूसरा आर्म है ही नहीं। Is it clear? क्योंकि जो तुम्हारा सेंट्रोमियर है एग्जैक्टली ऊपर आ चुका है। Let's move further बच्चों, अगर हम ह्यूमन कैरियोटाइप की बात करें तो उसमें एक भी टिलोसेंट्रिक नहीं होता है, लेकिन ये टिलोसेंट्रिक माइस में होता है, जो कि चूहा, चूहे के कैरियोटाइप में thirteen, fourteen, fifteen, twenty one and twenty two are telocentric. Very good, यहां तक समझ आ गया। तो चलिए बात करते हैं कुछ चीजों के बारे में। In somatic cells chromosome are in pairs. अब तुम मेरे से एक बात पूछ सकते हो कि भैया सारी बातें ठीक है, लेकिन ये सोमैटिक सेल्स क्या होता है? तो देखो सेल्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सोमैटिक सेल और दूसरा जो होता है वो होता है तुम्हारा जर्म सेल। जर्म सेल्स या फिर इसी को बोला जाता है रिप्रोडक्टिव सेल।
बात समझ रहे हो? जर्म सेल या फिर रिप्रोडक्टिव सेल्स। जर्म सेल या रिप्रोडक्टिव सेल्स एक ही चीज का नाम है, दो। रिप्रोडक्टिव मतलब जो रिप्रोडक्शन के टाइम में काम आता है। मेल के अंदर वो होता है स्पर्म और फीमेल के अंदर वो होता है ओवम, ओवा या फिर एग, जो भी बोलो तुम, ठीक है। तो सोमैटिक सेल जो होते हैं वो हमेशा पेयर्स में होता है। A cell of the body other than reproductive cell, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया सोमैटिक सेल मतलब क्या होता है, कोई भी वो सेल जो रिप्रोडक्टिव सेल को स्पर्म और ओवम को छोड़ करके। अब देखो, इफ, ये बात पे जरा ध्यान देना, if the pair consist of similar chromosome, जैसे देखो ये वाला क्रोमोसोम और ये वाला क्रोमोसोम दोनों सेम है, या फिर तुम ऐसे भी ऊपर ऊपर भी देखोगे तो वो सेम क्रोमोसोम है। If the pair, chromosome हमेशा पेयर में आते हैं, ये बात याद रखना, लिख लो इसको कहीं कि chromosomes are always in pairs. If the pair consist of similar chromosomes by shape and organisation they are called as homologous chromosome. एक जैसा दिखने वाला होमोलोगस क्रोमोसोम। मैं पलथी वलथी मार के बैठ गया हूं, ठीक है। अगर सेम टाइप का क्रोमोसोम होगा स्ट्रक्चर में, ऑर्गेनाइजेशन में, शेप में, तो उसको हम होमोलोगस क्रोमोसोम बोलेंगे। एंड अगर if they are not similar, अगर वो सेम नहीं है, they are called as heterologous chromosome. इसको हम हेटेरोलोगस क्रोमोसोम कहते हैं। Is it clear to one and all? Let's move further. In sexually reproducing organism, वो ऑर्गेनिज्म जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, मतलब एक मेल होता है एक फीमेल होती है, दोनों के गैमेट्स का यूनियन होता है। गैमेट्स मतलब क्या होता है, वो स्पर्म मेल में और फीमेल में क्या, ओवम, एग या फिर जो भी तुम उसका नाम दो, ठीक है। In sexually reproducing organism one of the chromosomal pair is different from all others. एक क्रोमोसोम का पेयर बाकी सबसे अलग होता है, जिसको हम सेक्स क्रोमोसोम या फिर एलोसोम्स कहते हैं। एक्स और वाई, मैं तुम्हें बताऊंगा बाद में, ठीक है। एक्स और वाई, देखो सिंपल भाषा में समझो तुम ऐसे कि ह्यूमंस के अंदर, ठीक है, ह्यूमंस के अंदर टोटल तेईस पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, पेयर्स होते हैं, तेईस पेयर्स होते हैं। तेईस पेयर्स मतलब टोटल क्रोमोसोम कितने हो गए, छियालीस क्रोमोसोम हो गए। अब इन छियालीस में बाईस जो होगा वो ऑटोसोम होगा, ऑटोसोम्स। और जो एक पेयर होगा, ठीक है, एक पेयर, यहां पे बाईस पेयर है, वो क्या होगा तुम्हारा, सेक्स क्रोमोसोम होगा। अब सेक्स मतलब क्या होता है, मेल या फिर फीमेल। अगर तो हम एक मेल की बात करते हैं तो ये जो पेयर होगा, पेयर मतलब दो ना, तो मान लेते हैं ये दो क्रोमोसोम का डब्बा है, ठीक है। और अगर हम एक फीमेल की बात करते हैं तो उसके अंदर भी एक पेयर होगा, पेयर मतलब दो, राइट। तो मेल के अंदर एक्स और वाई होता है, फीमेल के अंदर एक्स और एक्स होता है। Is it clear? तो बाईस ऑटोसोम्स हैं जो तुम्हारे बॉडी की सारी चीजों को डिसाइड करेंगे एक्सेप्ट your gender, और बाकी का जो एक पेयर है वो क्या है, सेक्स क्रोमोसोम है। एक पेयर मतलब दो chromosome. Is it clear to everyone? Male के अंदर एक्स वाई और फीमेल के अंदर एक्स एक्स। कुछ क्वेश्चंस है, the Dash type of chromosome looks like the English letter J, तुम्हें इसका आंसर कमेंट्स में देना है। Which of the following organisms has forty six chromosome, इसका भी आंसर तुम्हें क्रोमो कमेंट्स में देखना है, क्रोमोसोम में नहीं, कमेंट्स में देना है। पूरा वीडियो मैंने एक टेक में रिकॉर्ड किया है एंड मेरी तबीयत भी इतनी कुछ खास ठीक नहीं है, आज ही बैठ के नोट्स को पूरी तरीके से प्रिपेयर किया गया है, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप इसको शेयर करोगे, और मुझे इससे भी बहुत ज्यादा खुशी होगी अगर आप मेरे Personal Mentorship Program को ज्वाइन करते हो, जहां पे मैं आपको पूरी तरीके से हेल्प करूंगा अपने गोल को अचीव करने में और उसको एक्सेल करने में। देखो दुनिया में ना बहुत सारी फालतूगिरी चल रही है, अगर मैं सच बताऊं तो many people are not very serious, ठीक है। मुझे पर्सनली गाइड करने वाला कोई नहीं था, इसलिए मैं बहुत स्ट्रगल कर करके आगे जा रहा हूं, बट मैं नहीं चाहता कि मेरा एक लर्नर ऐसा सफर करे। ये सबके लिए प्रोग्राम नहीं है और ना तो सब लोग इसमें एक्शन लेने वाले हैं। लगभग लगभग एक अराउंड मैं फिगर बताऊं तो मैं बहुत छोटा फिगर, तो एक जो लिंक आपके नीचे डाला हुआ है उस पर टेन थाउजेंड प्लस क्लिक्स आए हैं। तुम्हें पता है ज्वाइन करने वाले लोग कितने हैं? वेरी लेस, खाली पचास। So there are not so many people जो एक्शन लेते हैं, but the seats are very limited, मुझे पता है। तो अगर आप वो हो जिसको एक बार भी ऐसा एहसास हुआ है कि हाँ यार, आंख बंद करके सोचो कि यार सच में मुझे कोई गाइड करने वाला रहेगा ना, सही रास्ता दिखाएगा तो मैं मचा दूंगा, तो this mentorship program is for you. ये बहुत ही सस्ता प्रोग्राम है जहां पे आपको मेरा नंबर मिल जाएगा। ये सारी चीजें छोड़ दो, ये सारी चीजें देखने वाली है ही नहीं, ये तो जस्ट ऐसे लिख दिया मैंने, ठीक है। आपके लिए मैं एकेडमिक्स नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन उसके अलावा सब कुछ करूंगा। I am always there for you, जिंदा हूं तब तक। प्राइस कितना लगेगा? देखो मैं इसका प्राइस एक सर्टन नंबर ऑफ स्टूडेंट जैसे अचीव हो जाएंगे मैं बढ़ा दूंगा, फिर आप इसी प्राइस में ज्वाइन नहीं कर पाओगे, आगे से जो भी रहेगा वो महंगा हो जाएगा। सो, अगर आप ये Discount Code यूज कर लेते हो WINNER, तो आपको एक साल के लिए नाइनटी नाइन रुपीज पे करना है, which is very small. एक साल के लिए नाइनटी नाइन, पैसे कमाने के लिए नहीं है, कुछ आ, सपने हैं मेरे उसको पूरे करने के लिए। सो, मैं नहीं चाहता कि कोई दूसरा स्ट्रगल करे। Any which way, thank you so much for joining this mentorship program. I know कि तुम अगर सच में एक सीरियस स्टूडेंट हो और तुम्हें इन केस एक बार भी एहसास हुआ कि मुझे कोई अच्छे से गाइड करे भाई की तरह, तो मैं मचा दूंगा, तो this is for you. Let's go further. Thank you so much for watching this video. अगर आप नए हो तो प्लीज Subscribe कर लेना and share among your friends कि वो लोग भी इस जानदार और शानदार वीडियो से सीख सके। अगला लेक्चर कल या परसों में आ जाएगा, उसे भी देख लेना। Thank you so much, happy learning.